हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे EVS यानी ENVIRONMENTAL STUDIES के बारे में, जिसे आप हिंदी में पर्यावरण अध्ययन बोलते हैं। ध्यान रखिएगा, हमने पिछली क्लास में NCERT की जो क्लास फोर्थ की बुक है उससे जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं हम लोग वो कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे क्लास फिफ्थ की जो NCERT की बुक है उसके क्वेश्चंस के बारे में। तो ये क्वेश्चंस आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि आपके CTET paper 1 में क्लास थर्ड से क्लास फिफ्थ तक के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप लोग इन क्वेश्चंस को किसी नोटबुक में लिखते चलिएगा, या फिर अगर आप लोगों को हो सके तो इनको याद कर लीजिएगा। तो सेशन शुरू करने से पहले आप लोग एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए, फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए, फिर करते हैं क्लास को स्टार्ट। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। लिखा हुआ है, किसी पशु के विषय में नीचे दिया गया विवरण को पढ़िए और उस पशु को समझिए। यानी नीचे कुछ लिखा हुआ है, इसको पढ़ना है और फिर बताना है कि यह जो लिखा हुआ है किस पशु के विषय में लिखा हुआ है। चलिए इसको पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। लिखा हुआ है, यह भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है। यह दिन के लगभग सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं से उल्टे लटक कर सोता है। यह जिस वृक्ष पर रहता है उसी की पत्तियां खाता है। यह लगभग चालीस वर्षों तक जीवित रहता है। चलिए बताइए वह कौन है जो भालू जैसा दिखता है और जिसके बारे में पूरी बात लिखी हुई है। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर दीजिए। क्या वो स्लॉथ हो जाएगा, क्या वह चिंपैंजी हो जाएगा, क्या वह लंगूर हो जाएगा, या फिर वो पांडा हो जाएगा? चलिए बताइए। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर दीजिए। तो सभी को पता होगा, जिसने भी हमारी थ्योरी वाली क्लास की होगी उसको तो ये पता ही पता होगा, और जिसने नहीं की है वो लोग हमारी थ्योरी वाली क्लासेस कर सकते हैं, जिसकी Playlist बनी हुई है और Playlist का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वहाँ पे जाके आप हमारी थ्योरी वाली क्लासेस देख सकते हैं, जो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट की वीडियो हैं, अगर आप उनको देख डालेंगे तो वहाँ से आप लोगों के पंद्रह से बीस नंबर कंफर्म हो जाएंगे, पक्के हो जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर नंबर एक जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही। ये जो ऊपर कथन लिखा हुआ है यह कथन स्लॉथ के बारे में लिखा हुआ है। देखते हैं next question. Question number two लिखा हुआ है, नीचे दिए गए जीवों के समूह में से किनकी दृष्टि श्रेष्ठ होती है तथा वे मनुष्यों की तुलना में चार गुना अधिक दूरी की वस्तुओं को देख सकते हैं। चलिए बताइए इनमें से कौन से वो पशु हैं जो मनुष्यों की तुलना में चार गुना अधिक दूरी की वस्तुओं को देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर एक है मधुमक्खी, तितली, मच्छर। ऑप्शन नंबर बी है बाघ, तेंदुआ, सांप। ऑप्शन नंबर थ्री है सांप, रेशम कीट, छिपकली। ऑप्शन नंबर फोर है चील, बाज और गिद्ध। चलिए बताइए, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर दीजिए। ध्यान रखिए, अगर आप आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग नीचे जो लिखा हुआ है CDP QUEEN HIMANSHI MAM, इस Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। आप लोगों को वहाँ पे इस क्लास की पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाएगी, वहाँ पे आप लोग उनको डाउनलोड कर पाएंगे, वो भी आंसर के साथ में। तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर नंबर फोर जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही। चील, बाज और गिद्ध ऐसे जानवर हैं, ऐसे जीव हैं जो मनुष्य की तुलना में चार गुना अधिक दूरी की वस्तुओं को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, लिखा हुआ है जानवरों के कान के आकार का संबंध किस चीज़ से होता है? चलिए बताइए, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बताइए, क्या सही हो जाएगा? क्या वह शरीर की वजन से होता है? क्या वह सुनने की शक्ति से होता है? क्या वह शरीर की लंबाई से होता है? क्या वह शरीर के रंग से होता है? क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर दीजिए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था कि सुनने की शक्ति से कान का संबंध होता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, लिखा हुआ है पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका क्या कारण है ये आप लोगों को बताना है। जो पक्षी होते हैं वो अपनी गर्दन को बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका सही कारण क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक है पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती हैं। ऑप्शन नंबर दो है पक्षियों की आंखें छोटी होती हैं। ऑप्शन नंबर थ्री है उनके कान पंखों से ढके रहते हैं। ऑप्शन नंबर फोर है वे उड़ नहीं सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर वन जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही, क्योंकि जो उनकी आंखों की पुतली होती हैं वो घूम नहीं सकती हैं, इसीलिए वो अपने सिर को ज़्यादा इधर उधर घुमाते हैं। देखते हैं next question, question number five, लिखा हुआ है रात में जगने वाले जानवरों को हर चीज़ किस कलर की दिखाई देती हैं, वो आप लोगों को बताना है। जो जीव रात में जगते हैं, जो जानवर रात में जगते हैं, उनको अधिकतर जो चीज़ें होती हैं वो किस कलर में दिखाई देती हैं, चलिए बताइए। आपके सामने चार विकल्प हैं, चलिए इसका आंसर दीजिए। तो जो जानवर रात में जगते हैं उनको अधिकतर चीज़ें जो होती हैं काली और सफ़ेद दिखाई देती हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं next question, question number six, लिखा हुआ है निम्नलिखित में से किस जीव के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में ज़्यादा घूम जाते हैं? यानी वह कौन सा जानवर है जो आवाज़ के हिसाब से अपने कान को इधर-उधर घुमा सकता है या फिर मोड़ सकता है? चलिए बताइए। ऑप्शन नंबर एक है मैना, ऑप्शन नंबर बी है हाथी, ऑप्शन नंबर सी है खरगोश, ऑप्शन नंबर डी है बाघ। चलिए इसका सही से आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर नंबर फोर जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही। जो बाघ होता है, जो टाइगर होता है, वह अपने कानों को आवाज़ को इकट्ठा करने के लिए इधर उधर तक बहुत हद तक घुमा सकता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, असत्य कथन पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन है, स्लॉथ लगभग चालीस वर्षों के अपने जीवन में मुश्किल से आठ पेड़ों पर निवास करते हैं। दूसरा ऑप्शन है, वैज्ञानिक का यह मानना है कि कई जानवर, कई जानवरों की अपनी भाषा है। तीसरा ऑप्शन है, मच्छर मनुष्य के शरीर के तापमान और पैरों की गंध से, पैरों की गंध द्वारा पहचान लेते हैं। चौथा ऑप्शन है, लगभग सभी पक्षियों की आँखों की पुतली घूम जाती है। चलिए बताइए इनमें से कौन सा कथन जो है वह असत्य हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर दीजिए। तो हम लोगों ने क्या बात की थी कि जो स्लॉथ होता है वह लगभग चालीस वर्षों तक जीवित रहता है और अपने पूरे जीवन काल में करीब आठ पेड़ों पर ही निवास कर पाता है। दूसरा ऑप्शन क्या था कि वैज्ञानिकों का यह मानना है कि कई जीवों कई जीवों की अपनी जो है भाषा होती है, तो ये भी सही हो गया। और हमसे पूछा क्या गया था, इनमें से कौन सा कथन असत्य है। ऑप्शन नंबर सी भी सही है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी गलत है, इसीलिए ये सही है। असत्य पूछा गया था ना, तो जिस जिसने भी क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर नंबर डी लगाया है हो जाएगा बिल्कुल सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर एट है, आमतौर पर यह माना जाता है कि रात में जगने वाले जानवर हर चीज़ को जिस रंग में देखते हैं वे कौन से रंग हैं वो आप लोगों को बताना है। जो जानवर रात में जगते हैं उनको आमतौर पर हर चीज़ किस रंग में दिखाई देती है, चलिए बताइए। ऑप्शन नंबर एक है बैंगनी और नीला, ऑप्शन नंबर दो है हरा और पीला, ऑप्शन नंबर थ्री है नारंगी और लाल, और ऑप्शन नंबर फोर है सफ़ेद और काला। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर नंबर फोर बिल्कुल सही है। जो जो जानवर रात में जगते हैं उनको अधिकतर चीज़ें काली और सफ़ेद ही दिखाई देती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, लिखा हुआ है निम्नलिखित में से किसकी सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु से पत्तों के हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि में अंतर कर सकता है। ऑप्शन नंबर एक है गिद्ध, ऑप्शन नंबर टू है रेशम का कीड़ा, ऑप्शन नंबर थ्री है कुत्ता, ऑप्शन नंबर फोर है बाघ। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन नंबर फोर जिसने भी लगाया है वो रहेगा बिल्कुल सही। जो बाघ होता है उसके सुनने की शक्ति इतनी तीक्ष्ण होती है कि वह वायु से पत्ते हिलने की ध्वनि और घास पर किसी जानवर के चलने की ध्वनि में अंतर कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, लिखा हुआ है निम्नलिखित में से कौन अपनी मादा साथी को केवल उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान सकता है? चलिए बताइए वह कौन सा कीड़ा है जो अपनी मादा साथी को कई किलोमीटर दूर से उसकी गंध से ही पहचान सकता है? क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर दीजिए। ऑप्शन नंबर वन है रेशम का कीड़ा, ऑप्शन नंबर टू है बाघ, ऑप्शन नंबर थ्री है गिद्ध, ऑप्शन नंबर फोर है बाज। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर दीजिए। तो जो रेशम का कीड़ा होता है वह अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से पहचान सकता है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर नंबर वन जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, यदि हम पक्षियों का अवलोकन करते हैं तो हम यह पाते हैं कि अधिकांश पक्षी अपनी गर्दन अत्यधिक हिलाते हैं। इसका कारण यह है कि, चलिए बताइए इसका कारण क्या है कि पक्षी जो होते हैं वो अपनी गर्दन अधिकांश क्यों हिलाते हैं, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर वन है इनके कान ढके होते हैं और वे उड़ सकते हैं। ऑप्शन नंबर टू है पक्षियों के दो नेत्र होते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री है इनके नेत्र दो भिन्न भिन्न वस्तुओं को एक ही समय पर फोकस कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर फोर है अधिकांश पक्षियों के नेत्र स्थिर होते हैं और घूम नहीं सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही हो जाएगा। जो पक्षी होते हैं वो अपनी गर्दन को इसलिए घुमाते हैं क्योंकि उनके जो नेत्र होते हैं वह स्थिर होते हैं और वो घूम नहीं सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर नंबर फोर जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बारह लिखा हुआ है, नीचे दिए गए चित्र में चौबीस घंटे की घड़ी दिखाई गई है तथा चित्र दो व तीन में दो जानवरों एक्स और वाई के सोने के समय छायांकित भाग से दिखाए गए हैं। एक्स तथा वाई के सोने के समय के बारे में सही कथन को चुनिए। क्वेश्चन नंबर बारह को पढ़िए और इसका सही से आंसर बताइए। एक्स और वाई कितने घंटे सोएगा ये आप लोगों को बताना है।
तो क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन नंबर थ्री जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही। एक्स जो है चार घंटे सोएगा जबकि वाई अठारह घंटे सोएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, सांपों के संदर्भ में सही कथन को चुनिए। पहला ऑप्शन है हमारे देश में केवल चार तरह के जहरीले सांप पाए जाते हैं। दूसरा ऑप्शन है नाग जहरीले सांपों का एक प्रकार है। तीसरा ऑप्शन है जहरीले सांप के चार खोखले दांत होते हैं। जब सांप किसी व्यक्ति को काटता है तो जहर इन खोखले दांतों से उसके शरीर में चला जाता है। और चौथा ऑप्शन है सांप के कांटे की दवाई सांप के जहर से ही बनाई जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह का सही से आंसर दीजिए। इनमें से एक निगेटिव है, बाकी सारे जो हैं सही हैं। आप लोगों को निगेटिव वाला छाटना है, बाकी सही वाले अपने आप पता चल जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का जो है ऑप्शन नंबर सी गलत है, क्योंकि इसके दो खोखले दांत होते हैं। इसके चार खोखले दांत नहीं, इसके दो खोखले दांत होते हैं जिनसे वह जहर छोड़ता है। तो ऑप्शन नंबर ए, बी और डी जिसमें होगा हो जाएगा बिल्कुल सही, यानी ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह लिखा हुआ है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और गलत आंसर को चुनिए। पहला ऑप्शन है कच्चा दूध दो घंटे पंद्रह मिनट में पेट में पचता है। उबला दूध एक घंटे तीस मिनट में पेट में पचता है। कच्चा अंडा एक घंटे तीस मिनट में पेट में पचता है। पूर्णतः उबला अंडा तीन घंटे और तीस मिनट में पेट के अंदर पचता है। चलिए बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वह असत्य है। क्वेश्चन नंबर चौदह का सही से आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही। उबला अंडा एक घंटे तीस मिनट में पेट के अंदर नहीं पचता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह लिखा हुआ है मानवों के पेट में अमाशय रस की प्राप्ति डैश से होती है और वह भोजन के पाचन में सहायता करता है। चलिए बताइए यहाँ पे जो रिक्त स्थान है यहाँ पे क्या फिल किया जाएगा। ऑप्शन नंबर एक है उदासीन, ऑप्शन नंबर टू है अम्लीय, ऑप्शन नंबर थ्री है क्षारीय, ऑप्शन नंबर फोर है उभयधर्मी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही हो जाएगा। जो मानव के पेट के अंदर अमाशय रस की प्राप्ति होती है वो अम्लीय होती है। कैसी होती है? अम्लीय होती है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह लिखा हुआ है हम भोजन करते हैं एवं पाचन होता है। इस पचित भोजन के उपयोगी पदार्थों का अवशोषण होता है। यानी जो पचित, जो पचा हुआ भोजन होता है उसका अवशोषण कहाँ पे होता है ये आप लोगों को बताना है।
ऑप्शन नंबर एक है अमाशय की दीवार से, ऑप्शन नंबर टू है छोटी आंत्र की दीवार से, ऑप्शन नंबर थ्री है वृहद आंत की दीवार से, ऑप्शन नंबर फोर है यकृत से। क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर दीजिए। तो आई होप आप लोगों ने इसका अब तक सही से आंसर कर दिया होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही, छोटी आंत की दीवार से भोजन का जो है पचा हुआ पदार्थ का अवशोषण होता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह लिखा हुआ है, कुपोषण के कारण रमेश जिसकी उम्र छः वर्ष है उसके पैरों में दर्द रहता है, वह अपनी उम्र से बड़ा दिखता है, वह आलसी भी हो गया है क्योंकि वह टीवी ज़्यादा देखता है। इस कुपोषण के रोग का नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर सत्रह को पढ़िए और इसका आंसर बताइए। रमेश है जिसकी उम्र छः वर्ष है, वह कुपोषण के कारण क्या है, बूढ़ा दिखने लगा है और उसके पैरों में दर्द रहता है और टीवी देखने के कारण वह जो है आलसी भी हो गया है। उसके रोग का क्या नाम है बताइए। क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही, वह जो रोग होता है उसे क्वाशियोरकर कहते हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह लिखा हुआ है, मीरा और दिव्या छोटी लड़कियां हैं। मीरा समोसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद करती है, जबकि दिव्या ऐसा भोजन करती है जिसमें लोह तत्व की कमी है। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित में से कौन सी बीमारियां क्रमशः होंगी? ऑप्शन नंबर एक है एनीमिया और रतौंधी, ऑप्शन नंबर टू है मोटापा और एनीमिया, ऑप्शन नंबर थ्री है मोटापा और स्कर्वी, ऑप्शन नंबर फोर है स्कर्वी और एनीमिया। क्वेश्चन नंबर अठारह का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का ऑप्शन नंबर टू जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही, वो मोटापा और एनीमिया से पीड़ित हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस लिखा हुआ है, मनुष्य के पेट के अंदर का तापमान कितना होता है? पहला ऑप्शन है तीस डिग्री, दूसरा ऑप्शन है बत्तीस डिग्री, तीसरा ऑप्शन है सैंतीस डिग्री और चौथा ऑप्शन है चालीस डिग्री। चलिए बताइए मनुष्य के पेट के अंदर का तापमान कितना होता है?
तो मनुष्य के पेट के अंदर का तापमान 30 डिग्री तक होता है। यानी क्वेश्चन नंबर उन्नीस का ऑप्शन नंबर वन जिसने भी किया है हो जाएगा बिल्कुल सही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर बीस लिखा हुआ है, नेपेथिन्स एक ऐसा पौधा है जो मेढकों, कीड़े मकोड़ों और चूहे जैसे छोटे जीवों को अपने अंदर फंसा कर खा जाता है। हमारे देश में यह पौधा पाया जाता है। चलिए बताइए हमारे देश में यह पौधा जो है कहाँ पे पाया जाता है, आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर एक है उड़ीसा में, ऑप्शन नंबर टू है अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन नंबर थ्री है मेघालय में, ऑप्शन नंबर फोर है असम में। क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर बीस का ऑप्शन नंबर थ्री जिसने भी लगाया हो जाएगा बिल्कुल सही। जो नेपेथिन्स होता है वह हमारे देश में मेघालय में पाया जाता है। तो ये थी आज की हमारी क्लास। आई होप आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप लोगों को इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहाँ पे क्लिक करके आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।